नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज के दिन हम बात करेंगे caplin point laboratory limited company के बारे में। इस कंपनी का एनालिसिस करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स। ठीक है, अभी चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स अगर एक कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी में काफ़ी दिन से एक करेक्शन चल रहा है, जो कि अभी इस टाइम पे हमें क्या करके चलना चाहिए, अगर हम यहाँ पे बाय करके चलते हैं इसका टारगेट क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और कितना दिन में इसका टारगेट अचीव हो सकता है, सारे पैरामीटर हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे अगर देखते हैं कंपनी का मार्केट कैप 5000 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि स्मॉल कैप इंडस्ट्री है। इसके साथ में अगर स्टॉक का पी देखते हैं 17 पी पे स्टॉक अभी चल रहा है। तो अगर आरओसी के बारे में बात करेंगे 32 का आरओसी है, जो कि बहुत बेहतरीन है और ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। कंपनी के ऊपर 0.01% का डेट है, जो कि डेट फ्री है। अगर इसी हिसाब से स्टॉक का ऑल टाइम हाई की बात करेंगे, यहाँ पे 1035 है, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 665 पे। आज के दिन में स्टॉक में 2.25% का गिरावट देखने को मिला था। तो इस हिसाब से अगर स्टॉक में प्रमोटर होल्डिंग की बात करेंगे, यहाँ पे 68% का प्रमोटर का होल्डिंग है और फार्मास्यूटिकल कंपनी है। और यहाँ पे इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी यहाँ पे करती क्या है, Caplin Point is engaged in the manufacturing of sourcing of API and furnished formulation and R and D clinical research with presence with America, Africa and USA. ये सब जगह में इसका प्रेजेंस है। अगर कंपनी का अगर हम यहाँ पे देखेंगे इसका सेल्स के बारे में, कंपनी दिसंबर का क्वार्टर में 326 करोड़ का सेल्स किया है, जो कि इम्प्रूवमेंट है। अगर हम लास्ट दिसंबर के साथ में कंपेयर करेंगे 274 से 326 देखने को मिला है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बारे में बात करेंगे तो, तो भी यहाँ पे एक इम्प्रूवमेंट नजर आया है, जो कि 304 करोड़ का लास्ट क्वार्टर में था सितंबर में, अभी दिसंबर में 326 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है। सेल्स तो बढ़िया से इंप्रूवमेंट हो रहा है हर एक क्वार्टर में। अगर इसी हिसाब से अगर हम प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, प्रॉफिट में अभी दिसंबर का क्वार्टर में यहाँ पे 75 करोड़ का प्रॉफिट आया है। अगर हम लास्ट दिसंबर के साथ में कंपेयर करेंगे तो भी बढ़िया सा इंप्रूवमेंट नज़र आया है। यहाँ पे 64 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था, अभी देखते हैं यहाँ पे 75 करोड़ का प्रॉफिट है। ईयर ऑन ईयर में बढ़िया सा इंप्रूवमेंट है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बारे में बात करेंगे तो फ्लैट रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम लास्ट चार क्वार्टर के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 287 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। अगर हम लास्ट चार क्वार्टर में अगर हम यहाँ पे सेल्स के बारे में बात करेंगे, 1200 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है, जो कि बहुत बढ़िया सा सेल्स अभी नजर आ रहा है।
तो इस हिसाब से अगर हम यहाँ पे बैलेंस शीट जाके देखते हैं, बैलेंस शीट में बहुत बढ़िया सा डाटा नजर नजर आ रहा है। 2010 को ओनली देखेंगे, यहाँ पे ओनली रिजर्व 14 करोड़ का था, अभी आके यहाँ पे देखिए था 1312 करोड़ का प्रॉफिट मतलब रिजर्व देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे बोरोइंग कितना है, बोरोइंग यहाँ पे मार्च 2020 को अगर आप देखते हैं यहाँ पे 39 करोड़ का बोरोइंग था, उसके बाद में 18 करोड़ का बोरोइंग है, उसके बाद में ओनली 8 करोड़ का बोरोइंग है। बोरोइंग मतलब ना के बराबर है। इस हिसाब से अगर हम देखेंगे प्रमोटर का होल्डिंग में यहाँ पे इतना ज़्यादा एफ I का होल्डिंग नहीं है, ओनली 2.1% का एफ I का होल्डिंग है। इस क्वार्टर में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है। अगर हम डी I के बारे में बात करेंगे ओनली 1.22% का होल्डिंग है और बाकी पब्लिक के पास में होल्डिंग है। प्रमोटर के पास में स्ट्रांग होल्डिंग है जो कि 68.91% का होल्डिंग है। एक स्मॉल कैप इंडस्ट्री है तो इसीलिए यहाँ पे एफ I का इतना ज़्यादा होल्डिंग नहीं है। लेकिन सारे इसका जो पैरामीटर है, जो इसका फाइनेंशियल कंडीशन है, बहुत बढ़िया है, बहुत बेहतरीन है। अगर आप इसमें देखेंगे लास्ट 10 साल में 63% का सी ए जी आर रिटर्न दिया है, जो कि एक Multibagger स्टॉक है। ऐसा स्टॉक अगर किसी के पोर्टफोलियो में रहेगा तो करोड़पति बन ही जाएगा, अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में वो बिलीव रखते हैं तो। फ्रेंड्स ये सब स्टॉक में हमें बढ़िया सा swingtrade का भी मौका मिलता है, तो उसमें भी अगर हम देखेंगे तो इस हिसाब से आज के दिन में कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है। आज के दिन में 42% का डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे 1,18,000 क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है और 50,000 यहाँ पे क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 42% का डिलीवरी है फ्रेंड्स। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे, मेरे हिसाब से मुझे लगता है यहाँ पे हमें एक बढ़िया सा swingtrade का अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। फ्रेंड्स मैं क्यों बोल रहा हूँ, उसका पीछे का रीजन भी है, उसका रीजन भी मैं आपको बताऊंगा और कहाँ पे लेना है, कहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना है वो भी मैं बताऊंगा। फ्रेंड्स मैं जिस हिसाब से जो लेवल पे बता रहा हूँ ना, उस लेवल पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना बहुत जरूरी है। क्यों मैं बोलता हूँ, उसका पीछे का रीजन बताता हूँ। मैंने बाटा में जब बाय किया था तो उसके कुछ दिन के बाद में मैंने आपको वहाँ पे मैं एनालिसिस में मैंने आपको बताया था कि 2040 पे मैं प्रॉफिट बुकिंग कर रहा हूँ। मैंने उस टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग करके मैं वहाँ पे एग्जिस्ट हो गया था। अभी देखिए बाटा में 1700 कुछ रुपए के पास में ट्रेडिंग हो रहा है। सेम कंडीशन मैंने यहाँ पे फाइन ऑर्गेनिक्स में भी मैंने प्रॉफिट बुकिंग करके निकल गया। लेकिन मैं प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद में अगर स्टॉक का प्राइस वहाँ से अगर 15%, 20%, अगर 50% अगर ऊपर भी चला जाता है, फिर भी मुझे कोई गम नहीं है, क्योंकि मेरा जो टारगेट था, मेरा टारगेट मुझे अचीव हो गया। उसके बाद में स्टॉक कहीं भी जाए, ठीक है ना, ऐसा होना चाहिए। क्योंकि अगर हम फोमो के चक्कर में रहेंगे ना तो फिर हम फंस सकते हैं, ठीक है। मैंने सेल करने के बाद में वहाँ पे बाटा में भी एक 100-200 पॉइंट का भी मूव आया था, लेकिन उसके बावजूद मुझे कोई कम नहीं, क्योंकि मुझे तो प्रॉफिट मिला ना, मुझे एक 6 मंथ्स में 30% का प्रॉफिट मिला। वैसे ये स्टॉक में भी बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी है, तो इसमें क्या करेंगे फ्रेंड्स वो भी जरूर देखिए। फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे अगर आपका पोर्टफोलियो में अगर कोई स्टॉक है फिर भी आपको कुछ डाउट हो रहा है तो आप मेरे साथ में यहाँ पे व्हाट्सअप ग्रुप में पर्सनली ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, तो इस नंबर पे आप मुझे मैसेज करके मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अभी चलिए आज के दिन में मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में भी काफ़ी सारा स्टॉक का भी डिटेल्स मैंने शेयर किया था फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। यहाँ पे अगर देखते हैं तो इस हिसाब से मुझे लगता है ये जो करंट लेवल पे है ना, करंट लेवल पे बिल्कुल हम बाय करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो एक बढ़िया सा लेवल पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। अगर इसमें आपको सिक्स मंथ्स के लिए होल्ड करेंगे ना, मुझे ऐसा लगता है सिक्स मंथ्स में आपको ये लेवल जरूर अचीव हो सकता है, जो कि एट सेवेंटी सेवन का लेवल है, ठीक। अगर एट सेवेंटी सेवन के लिए आप होल्ड करते हैं ये स्टॉक में, यहाँ से लेके एट सेवेंटी सेवन के लिए आपको यहाँ से थर्टी वन परसेंटेज का मूव मिल सकता है, ठीक। एक थर्टी वन परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि बढ़िया सा स्टॉक है, Multibagger स्टॉक है। इसमें हमें फंडामेंटल भी बहुत सुपर है, इसमें हमें कोई भी बिल्कुल शक नहीं है, क्योंकि डेट फ्री कंपनी है। हमें तीन चार पॉइंट चार चीज़ हमें जरूर हमेशा कोई भी स्टॉक बाय करते हैं ना, मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ तीन चार चीज़ जरूर चेक कीजिए। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री होना चाहिए, अगर डेट फिर भी है फिफ्टी परसेंट से कम होना चाहिए, मतलब जीरो पॉइंट फाइव से कम होना चाहिए डेट। उसके बाद में आपको आर एस सी चेक करना जरूरी है। अगर वहाँ पे आर ओ सी आप देखेंगे फिफ्टीन एबव आर ओ सी है तो, तो फिर उसी स्टॉक में एंट्री कीजिए। और प्रमोटर प्लेस थोड़ा कम होना चाहिए, मिनिमम वहाँ पे जीरो पॉइंट वन से अगर मतलब टेन परसेंट अगर प्रमोटर प्लेस भी रहेगा तो चलेगा, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और प्रमोटर का होल्डिंग अगर स्ट्रांग है तो भी एक पॉजिटिव साइन है, ठीक है। ये सब चीज़ अगर आप सोच मतलब चेक करके अगर कोई भी स्टॉक बाय करेंगे ना तो आपसे कभी भी गलती नहीं होगा, ठीक है। और Stock Market से अगर आप गलती करना, अगर आपने अगर ज़्यादा गलती अगर आपने Stock Market में नहीं किए तो गेन तो आप जरूर कमाई लेंगे, क्योंकि Stock Market में दो तीन चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको राइट स्टॉक चूज करना है और राइट टाइम पे एंट्री लेना है और राइट टाइम पे आपको जीटीटी ऑर्डर लगा के आपको वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना है। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आप फिर टाइमिंग करेक्शन हो सकता है। आपने बराबर स्टॉक तो लिया है लेकिन टाइमिंग करेक्शन वहाँ पे हो जाएगा। क्यों मैं बोल रहा हूँ, और एक स्टॉक में और एक इस, ये खत्म होने के बाद में मैं आपको बताऊंगा, उसका एग्जाम्पल दूंगा कैसे टाइम करेक्शन होता है। यहाँ पे मेरे हिसाब से फ्रेंड्स ये स्टॉक में यहाँ पे टारगेट दिया हुआ है, ठीक है। ऐसा हो सकता है ये जो थर्टी वन परसेंटेज का गेन है यहाँ पे स्टॉक आने के बाद में वो किसी एक दिन में डायरेक्टली यहाँ से आएगा, आने के बाद में उसी सेम दिन कैंडल पे नीचे आ जाएगा। अगर आपने यहाँ पे जीटीटी ऑर्डर सेट किया है तो आपका प्रॉफिट बुकिंग वही सेम डे पे हो जाएगा, तो आपको प्रॉब्लम नहीं है। तो इसीलिए कभी-कभी मार्केट को कभी-कभी मार्केट में नज़र रखना होता है। अगर मार्केट में नज़र नहीं रखेंगे तो आपसे मिस हो जाएगा, ठीक है। जीटीटी ऑर्डर सेट कर दिए तो वहाँ पे आपका टारगेट अचीव हो गया, ठीक है। तो इस हिसाब से यहाँ पे पहला पॉइंट है, तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। और सेकंड जो टारगेट है ना, सेकंड टारगेट के लिए मुझे ऐसा लगता है ये टारगेट भी जरूर आपका अचीव हो सकता है, जो कि वन थाउजेंड का लेवल है, ठीक है। क्यों बोल रहा हूँ उसका पीछे का रीजन भी है, मैं आपको प्रूफ भी बताऊंगा, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो यहाँ से वन थाउजेंड रुपीज़ के लिए अगर आप लेके चलते हैं आपको फिफ्टी परसेंटेज का गेन मिल सकता है। अगर फिफ्टी परसेंट गेन के लिए अगर आपको एक साल भी लगे, मेरे हिसाब से कोई बुरा गेन नहीं है। फिफ्टी परसेंट गेन अगर आपको एक साल भी लग जाए तो भी बहुत बढ़िया है। कंपनी का फाइनेंशियल सुपर है, पूरा बढ़िया सा कंपनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन स्मॉल कैप इंडस्ट्री है, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट कम होना चाहिए, मैक्सिमम थ्री परसेंट तक का एक ये स्टॉक में आप लेके चल सकते हैं, ठीक है।
और आपको बताता हूँ किसके लिए मैं बता रहा हूँ, ये जो 1000 का टारगेट आपका अचीव हो सकता है। एक साल अगर होल्ड करेंगे आपका अचीव जरूर हो जाएगा। देखिए उसका पीछे का रीजन है, देखिए यहाँ पे अगर आप जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे सिक्योरिटीज़ का यहाँ पे टारगेट भी आता है। आप अगर आके यहाँ पे चेक करेंगे कैपलिन पॉइंट का, यहाँ पे देखिए यहाँ पे आईसीआईसीआई डायरेक्ट सिक्योरिटी का यहाँ पे टारगेट दिया है, थ्री मंथ्स पहले उन्होंने टारगेट दिया था, जो कि टारगेट है one zero eight zero, three months पहले, ठीक है। तो इस हिसाब से जब वहाँ पे बड़े-बड़े ब्रोकिंग हाउस जब टारगेट देते हैं ना, वन जीरो एट जीरो का टारगेट दिया था, कब दिए थे? यहाँ पे नवंबर फिफ्थ को। तो नवंबर फिफ्थ को देखिए स्टॉक का प्राइस कहाँ पे चल रहा था, नवंबर फिफ्थ को यहाँ पे स्टॉक का प्राइस यहाँ पे चल रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे एट फिफ्टी सेवन पे चल रहा था। तो अभी तक वो पेंडिंग है ना, वो जो टारगेट उन्होंने दिया हुआ है वो टारगेट अभी भी पेंडिंग है। तो इस हिसाब से मुझे ऐसा लगता है, यहाँ से देखिए यहाँ से यहाँ तक का टारगेट था, अभी तक तो टारगेट अचीव नहीं हुआ है। तो एक ब्रोकिंग हाउस का टारगेट था, और एक ब्रोकिंग हाउस का भी टारगेट यहाँ पे देख लीजिए जो कि एट नाइन्टी सिक्स है, ठीक, तो जो कि हेम सिक्योरिटी का है। तो इस हिसाब से ये जो कंपनी है अच्छा सा कंपनी है, तो इसमें हमें बिल्कुल शक नहीं है। मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अगर आपका पोर्टफोलियो में नहीं है तो आप लेके चल सकते हैं, आपको swingtrade में बढ़िया सा मुनाफा मिल सकता है, ठीक है। और दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था क्या रीजन है। मैंने एक दिन क्या हुआ था कि मैं वी गार्ड देखिए वी गार्ड स्टॉक में मैंने इसमें टारगेट सेट करके रखा था, ठीक है। यहाँ पे मैंने यहाँ पे टारगेट सेट करके रखा था कि ये टारगेट तक स्टॉक आएगा, उसके बाद में मैंने प्रॉफिट बुकिंग करना है। तो टारगेट भी आया, मैंने प्रॉफिट बुकिंग कर भी लिया, उसके बाद में वो सेम डे पे स्टॉक नीचे आ गया, सेम डे पे। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने प्रॉफिट बुकिंग किया, प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद में यहाँ पे, यहाँ पे मैंने जीटी ट्रेडर सेट किया था। प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद में उसके बाद में स्टॉक का प्राइस वहाँ तक गया नहीं, ठीक है। यहाँ पे मैंने जीटी ट्रेडर सेट किया था तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करके बाहर निकल गया, ऑटोमेटिक सेल हो गया, मैं आउट हो गया। तो उसके बाद में देखिए स्टॉक में फिर से गिरावट आ रहा है, ठीक है। तो ऐसे इसमें ऐसा केस में होता है, तो मैं इसीलिए बोलता हूँ आप हमेशा जीटी ट्रेडर सेट करके रखिए, वहाँ पे आपको नहीं तो टाइम करेक्शन हो सकता है। तो ये स्टॉक कोई बुरा नहीं है, वी गार्ड स्टॉक कोई बुरा नहीं है, लेकिन आपका टाइम करेक्शन हो जाएगा ना। तो इसीलिए अगर आप कहीं पे भी मैं टारगेट बताता हूँ, वो टारगेट पे आपको जीटी ट्रेडर लगा के रखना है। मैं इसका टारगेट बताने का रीजन भी मैंने आपको बताया था वहाँ पे, मैंने इसलिए इसका टारगेट यहाँ पे बताया था क्योंकि यहाँ पे एक बढ़िया सा कंसोलिडेशन जोन था। ऐसा जब सी टाइप में जब कंसोलिडेशन जोन होता है ना बढ़िया सा, जब ऐसे कर्व टाइप में कंसोलिडेशन होता है, वो टारगेट बढ़िया सा अचीव होता है और यहाँ पे इसका यहाँ पे हाई तक का अचीव होता है, ठीक है। तो उसी बेसिस पे मैंने बताया था।
तो इस हिसाब से मैंने कैपलिन का भी टारगेट बताया, वो टारगेट आप जरूर नोट कर लीजिए, उस हिसाब से आप वो स्टॉक में अपना पोजीशन ले सकते हैं। अभी तक अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए फ्रेंड्स, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में जरूर शेयर कर लीजिए। आप वीडियो देखते हैं लेकिन फ्रेंड्स लाइक भी नहीं करते हैं, लाइक जरूर कीजिए फ्रेंड्स, और शेयर के शेयर भी कर लीजिए अपना दोस्त लोग से भी वीडियो को भी जरूर शेयर कीजिए, ताकि उनके पास में भी अगर स्टॉक रहेगा तो उसका एनालिसिस जरूर देख सकते हैं। अगर मेरे साथ में आप जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मुझे जरूर जुड़ सकते हैं friends. Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया वीडियो में।